हेलो फ्रेंड, आपके सामने आ गए हैं एक और बेहतरीन क्वेश्चंस लेके जो आपको बेहतर बना सकता है। तो चलिए क्वेश्चन को देख लेते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बोला है कि इसका कॉमन डिफरेंट जो है ना, देखिए सॉल्यूशंस की मैं अगर मैं बात करूँ, एक मिनट मैंने पेन लेना रह गया और चलिए पेन तो ले लिया मैंने, अभी हम इसको सॉल्यूशन करना स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशंस की अगर मैं बात करूँ तो क्या बोला है, कॉमन डिफरेंस जो डी है वो है फाइव बोला है, मैं नहीं बोल रहा हूं, यहां पर बोला कॉमन डिफरेंस को डी बोलते हैं और दिया है फाइव, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। देखिए a eighteen minus a thirteen, ठीक है, चलिए हम निकालते जाते हैं। ए एटीन को क्या मैं लिख सकता हूं, ए प्लस सेवनटीन डी, जो फॉर्मूला है a plus n minus one into d, n की वैल्यू एटीन रखोगे माइनस वन करोगे तो सेवनटीन आ गया। यहाँ माइनस, इसका वैल्यू जो आएगा ना उसको ब्रैकेट में लिखो क्योंकि उसके आगे माइनस है, प्लस रहता ना तो नहीं लगाते चलता, क्योंकि ये साइन बाकी इसका चेंज कर देगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए प्लस थर्टीन डी है तो ट्वेल्व डी आ जाएगा, ओके थर्टीन है तो ट्वेल्व डी। आगे लिख लेते हैं ए प्लस सेवनटीन डी, और ये माइनस तोड़ेंगे ब्रैकेट को तो यहाँ पहले माइनस ए आएगा और यहाँ माइनस ट्वेल्व डी आ जाएगा। तो ये माइनस ए है, ये प्लस ए कैंसल, बचा क्या seventeen d minus twelve d, seventeen d में से ट्वेल्व डी माइनस करेंगे तो क्या आएगा, फाइव डी आ जाएगा, ठीक है। और डी की वैल्यू दे दिया है फाइव, तो यहां पर मैंने डी की जो वैल्यू फाइव रखी तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव आ गया। कौन सा ऑप्शन होगा, C option is the right answer. Okay, इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं।